नमस्ते, क्या हाल चाल। आज हम बात करने वाले हैं सशक्त, बलवान, ताकतवर कैसे बने। किसी का प्रश्न आया भाई आपने क्या चीज़ें करी हैं अपने जीवन में जिससे कि आप अगर किसी के सामने तुम जाते हो तो तुम बात करते हो, सामने वाला बड़ा इंप्रेस फील करे, सामने को लगे भाई हम्म, तो इस भावना को पहले मैं पहले एक, एक, एक चेक लगाना चाहूँगा इस भावना में, वो है कि अगर आपकी मन की if the intention is कि मैं सामने वाले के सामने कैसे इंप्रेसिव लगूं, तो आप पहले ही हार गए हो, क्योंकि आपने सामने वाले को वो भार, वो इंपॉर्टेंस दे दी है जिससे आप चाहे अपने आप को कितना भी ताकतवर बना लो, चाहे कितना भी सशक्त बना लो, चाहे कितना भी काबिल बना लो, जब तक वो अप्रूवल नहीं देगा आप छोटे रहोगे। समझना, लेट्स जैसे मैंने पता नहीं कितने लेवल की पीएचडी कर ली, कितने लेवल की पढ़ाइयाँ कर ली, मैंने कितने लेवल के ग्रंथ किताबें सब पढ़ के समझ डाली और सब कुछ कर लिया, उसके बाद ही मैं अगर ये सोच के टिका हूँ कि जब तक सामने वाला नहीं कहता आप विद्वान हैं, आप ज्ञानी हैं, आप में बात है, तब तक मेरे में बात नहीं है, तो मालिक आपका कोई और है। तो जिंदगी में पहली चीज़ तो एक चीज़ समझ लो, आप दूसरे के लिए जी ही नहीं रहे हो और वो जिंदगी जीनी ही नहीं है तुम्हें। इसका मतलब ये नहीं दूसरे लोग मैटर नहीं करते, ये चीज़ों के बीच में नुआंस हमेशा रखो। सब मैटर करता है, दुनियादारी मैटर करती है, बाहर के युद्ध भी मैटर करते हैं और अंदर के युद्ध भी मैटर करते हैं। दो युद्ध हैं जीवन में, समझ रहे हो। तो कुछ लोग जैसे कहें कि भाई सब अंदर ही का सारा युद्ध है तुम्हारे, जापानी से कुछ फिलोसोफर तो उन्होंने बात कही है, I don't agree with that कि नहीं, मे बी तब चौदह सौ साल पहले, दो हज़ार साल पहले, तीन हज़ार साल पहले मैटर करता होगा, बट आज के टाइम में हम जो जीवन व्यतीत कर रहे हैं इसमें छोटी-छोटी सोशल पॉलिसी से लेके आपकी कम्युनिटी से लेके आपकी सोशल स्टैंडिंग क्या है, स्टेटस क्या है, आप किस जगह काम कर रहे हो, सब कुछ मैटर करता है। तो दो युद्ध हैं, ये ज़रूर मैं कहूँगा अंदर के युद्ध ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, उसकी इंपॉर्टेंस बहुत ही ज़्यादा है बाहर के युद्ध से, लेकिन इसका मतलब ये नहीं बाहर के युद्ध में दम नहीं है। बाहर के युद्ध में एक योग्य सशक्त योद्धा कैसे बने, how to be a warrior, जिसको लोग कहें कि भैया योद्धा है, ये खेलता है इंसान, जीवन अगर खेल है। पहली चीज जिंदगी में, और इसका मैं आपको एक, एक, एक उत्तर है, वो है कहीं ना कहीं पढ़ाई। The broad answer is पढ़ाई, अध्ययन, ध्यान करना। ये तीनों चीजों में कहीं ना कहीं देखोगे there is a study involve और एस्पेक्ट्स ऑफ स्टडी। तो पढ़ाई से प्यार सबसे बड़ी प्रॉब्लम होती है इंसान की। पढ़ाई से प्यार पैदा करने के लिए आपको ट्रिक करना है। वो ट्रिक कैसे होता है, क्या चीज है मुझे नहीं पता दोस्त तुम्हारी, लेकिन कोई ना कोई चीज है, और अपने आप से पूछो, नीचे कमेंट पे लिखो, जिसे तुम्हें, यानी कि मैं सब्जेक्ट की बात कर रहा हूं यहाँ पे, अब वो तुम्हारी स्पिरिचुअलिटी हो सकती है, थियोलॉजी हो सकती है, साइकोलॉजी हो सकती है, फिलोसफी हो सकती है, वो कॉस्मोलॉजी हो सकती है, वो माइक्रोबायोलॉजी हो सकती है, वो कुछ भी हो सकता है, दुनिया का कोई भी सब्जेक्ट हो सकता है जिसके बारे में तुम पढ़ते हो तुम्हें मजा आ जाता है पढ़ के। वो लिटरेचर भी हो सकती है, कविताएं हो सकती हैं, तुम समझ गए मैं क्या कहना चाह रहा हूँ। बायोकेमिस्ट्री हो सकती है, वो तुम्हारे केमिस्ट्री हो सकती है, जेनेटिक्स हो सकता है, कुछ भी हो सकता है भाई। क्या चीज है जिसको तुम दस घंटे पढ़ सकते हो अपने जीवन में? जब तक इसका उत्तर ना जान लो तब तक तुम्हारी जर्नी शुरू नहीं होने वाली योद्धा बनने की।
सिंपल सी बात बता दे रहा हूँ, योद्धा बनना है, पहले इसका सबसे पहला प्रश्न तुम्हारे जीवन का है, क्या ऐसी चीज़ है जिसको अगर दस घंटे तुम्हारे सामने पढ़ने को हो तो तुम एक भूखे इंसान की तरह पढ़ सकते हो। प्रॉब्लम ना हो तुम्हें दस घंटे बैठ के पढ़ने में। पहला वो, जिस दिन वो मिल जाए उत्तर, वो दस घंटे नियुक्त कर दो, अपॉइंट कर दो। यानी कि ऑफकोर्स तुम्हारे पास जो भी दुनियादारी की जो भी चीज़ें तुम्हें करनी है, दिनचर्या ला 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 वो करनी करनी है, लेकिन जहाँ तुम्हारे पास टाइम मिलता है, तुम्हारे पास एक, तुम इस युद्ध में पहला रूल क्रिएट करते हो। योर फर्स्ट रूल इज कि मैं जितना ज़्यादा पढ़ सकता हूँ मैं पढ़ूंगा। अगर तुम्हारी कोई भी चीज़ जो साइंटिफिक है, जैसे it's scientific in nature, तो बहुत सारी साइंटिफिक मैगजीन्स होती हैं, आप एक मैगजीन को सब्सक्राइब करो, थोड़ा सा पैसा देना पड़ेगा, सालाना एक सब्सक्रिप्शन लो मैगजीन से, चाहे डिजिटल लेना है चाहे प्रिंट पे लेना, वो आपके डिपेंड करता है। अगर साइंटिफिक इन नेचर है तो वो होगा, साइंटिफिक इन नेचर नहीं है, दूसरे तरीके के नेचर है वो, आप समझ गए। आपको सब्सक्रिप्शन लेना है और भाई साहब एक से दो घंटा, तीन घंटा, चार घंटा आपको डेली पढ़ना है, कम से कम तीन से चार महीने या पांच महीने तक, क्योंकि अगर आप वो कर ले गए पांच महीने बाद आपको पढ़ने से प्रॉब्लम नहीं होगी अपने जीवन में कभी। जो चीज से प्यार करते हो उसको पढ़ने के चक्कर में आप क्या सीख गए? पढ़ाई से प्यार करना। पहला उत्तर, पढ़ाई से प्यार हो गया। अब तुम्हें अपने साथ बैठ के पढ़ाई करने में प्रॉब्लम नहीं होती। तुम समझे इसका फायदा क्या है? तुम पूरे दिन फोन पर नहीं बैठे रहते हो, तुमने अपने आप को दो घंटा किसी पुस्तक के साथ, ज्ञान के साथ बैठना सिखा दिया। खतरनाक बात है ये। आज की पूरी जनरेशन, आने वाली जनरेशन और फ्यूचर जनरेशन भी फंसी हुई है। Future generation, I am sorry, past generation भी। माता पिता कौन से फोन पे नहीं बैठे हैं? बकबक बहुत कर लेंगे माता पिता भी, बच्चे पूरे दिन फोन पे रहते हैं, ये रहते हैं, वो रहते हैं, उनके पास कोई टाइम नहीं होता। खुद भी तो पूरे दिन पूरे व्हाट्सएप पे फॉरवर्ड करते रहते हैं, पूरे दिन फोन पे बैठे रहते हैं। वो इतना नहीं बैठे होंगे, मैं नहीं कह रहा सबके, और दूसरी बात मैं कह रहा हूँ मेजोरिटी में। लेकिन ये चीज़ आप क्लियर कर लो, आप एक बहुत बड़ी चीज़ से मुक्त हो गए जिससे बहुत ज़्यादा बड़ी पॉपुलेशन फंसी हुई है इंडिया और outside. Has nothing to do with India right now. We are talking about humans and we are talking about a human thing. Phone पे एडिक्शन या एडिक्शन की हटा लो, हैबिचुअली पूरा टाइम अपना खोज देना, उससे मुक्त हुए दो घंटा। अब इस स्टडी के जो प्रेम जो तुमने डेवलप कर लिया है, पा लिया है, पहली चीज हुई जिस चीज से तुम प्यार करते हो तुम ऑलरेडी पांच या छह महीने में इस चीज को अगर कंटिन्यूसली कर रहे हो, बता रहा हूँ खेल ले जाओगे, तुम सशक्त हो रहे हो, तुम्हारा दिमाग भयंकर तरह से लर्निंग में भी आ रहा है, नॉलेज में भी आ रहा है, बहुत ज़्यादा फीड हो रहा है, और तुम रीडिंग सीख गए। अब आई वही सेम जो दो घंटा अब तुम बैठ रहे थे, अब वो तुम्हें इनवर्ड ले जाना है। अंदर भी बैठ लो, जानो भैया क्या चल रहा है आपके अंदर। अब वो कैसे होता है मैं बहुत छोटे में समझा देता हूं। यानी कि आपको पूरी दिनचर्या में डेली में कौन सी चीजें हैं जिनसे आपको परेशानी हुई, कौन सी कोई कॉन्वर्सेशन थी, किसी से कोई इंटरेक्शन था, कोई भी आपने कोई चीज देखी, आपको हल्का सा बुरा फील हुआ, आप बेचैन हो, आपको कोई चीज परेशान करती है, कोई चीज देख के आपका दिमाग खराब होता है। अब ये सारी चीजें क्या हैं, स्रोत क्या है इनका? बाहर।
लेकिन प्रॉब्लम कहाँ क्रिएट हो रही है? अंदर। स्टडी कहाँ करनी है? अंदर। तो भाई वो दो घंटे में आपको बैठने देखना है प्रॉब्लम क्या है, क्या प्रॉब्लम है, मैं ऐसे रिएक्ट क्यों करता हूं, कौन से पर्टिकुलर इमोशंस हैं जो मेरे ट्रिगर हो जा रहे हैं, ये इमोशंस क्या मेरे यूजुअली ट्रिगर होते हैं या सिर्फ इस पर्टिकुलर चीज में ट्रिगर हो रहे हैं। इस सब्जेक्ट में मैं कैसे अपने आप को, अपने इमोशंस को हल्का सा चेंज कर सकता हूं, एडजस्ट कर सकता हूं या दूसरे नजरियों से देख सकता हूं जिससे कि वो इतने सेंसिटिव ना रहें। अपने इमोशंस का अध्ययन करो, इसे इंट्रोस्पेक्शन कहते हैं। ये करना स्टार्ट करो। ये दूसरी चीज हुई अपने आप को सशक्त बनाने की। दुनिया को बाहर आप कुछ ना कर सकते, कुछ ना उखाड़ सकते दुनिया का आप बाहर। आप कोई कहीं के महारथी नहीं हो, कोई कुछ नहीं हो, महारथी होगे तो जेल चले जाओगे। क्या करो, तलवार मारोगे किसी के, गदा मारोगे सर पे, कुछ नहीं कर सकते तुम। किसी को बर्बाद करोगे बैठ के, केस ठोक देगा तुम पे। तुम ज्यादा ताकतवर हो तो तुम्हें छोड़ ही तो फिर तो तुम्हें बर्बाद कर देगा वो। तो तुम्हारे को दुनिया में बाहर बवाल नहीं लेने हैं, तुमको अपने अंदर ऐसे एक झील की तरह शांति लानी है अपने इमोशंस में कि बाहर चाहे आतंक चल रहा हो तुम्हारे, इंसान तलवारें चला रहा हो, कुछ भी कर रहा हो, एंड मैं इमोशंस के उसमें परिभाषाओं में बातें कर रहा हूँ, ये फिजिकल के भौतिक उन सब चीज़ों की बात नहीं कर रहा। बाहर चाहे कितना केओस हो, is what I mean to say, लेकिन आपके अंदर डील करने की शक्ति आ चुकी है। वो आती है जब आप डेली बैठ के काम करते हो। उसको साइकोलॉजी में कहते हैं इमोशन वर्क। इमोशन वर्क करना है, अपने इमोशंस को जितना ज़्यादा पूछोगे, बात करोगे, और ये नहीं कि बस रूमिनेट कर रहे हैं, ओवर थिंक कर रहे हैं, कैसे मैं इनको लिमिट कर सकता हूं, नए तरीकों पे काम कर रहे हो, creative thinking, not just critical thinking. Creatively आप देख रहे हो दूसरे दूसरे तरीकों से इसको मैं, और आप सिचुएशन देख रहे हो कि okay how do I calm myself down, because chaos जितना ज्यादा रहेगा, जितना ज्यादा ट्रिगर बाहर रहेंगे, आप जिंदगी भर दिमाग खराब रहेगा आपका, यानी आपका इमोशन हमेशा फटते रहेंगे, यानी कि आप गलतियां ज्यादा करते रहोगे, आप एंगर को गिवन करते रहोगे, यानी कि आपकी हार्ट प्रॉब्लम्स होंगी, ब्लड प्रेशर प्रॉब्लम्स होंगी, आ, पता नहीं कौन सी कौन सी प्रॉब्लम्स होंगी भाई, नेगेटिव थिंकिंग, इन सब के तो बहुत सारी प्रॉब्लम्स से कोरिलेशन है। अब आई तीसरी चीज। पहली है तुम्हारी नॉलेज तुमने एकत्रित करी जिस चीज से तुम प्रेम करते हो, दूसरी तुमने नॉलेज एकत्रित करी अपने बारे में अंदर, तीसरी नॉलेज आती है रैंडम नॉलेज। दुनिया में आप जैसे सोचते हो दुनिया नहीं चलती, तो आपको दुनिया के नियम के हिसाब से चलने के लिए रैंडम, रैंडमाइजेशन या रैंडमनेस को बहुत बड़ा, अ, पोजीशन देनी पड़ेगी अपनी जिंदगी में, स्थान देना पड़ेगा। आपको नहीं पता आप कल किसके सामने खड़े हो, कहाँ पे आपको किससे बात करनी है, आपको कौन से टॉपिक पे बात छिड़ जाए। तो इसका मतलब ये नहीं हर टॉपिक पे आपको महारथी होना है, पर हर टॉपिक पे आपको थोड़ा ज्ञान होना चाहिए, थोड़ी समझ होनी चाहिए। एक सभ्य इंसान की, कल्चर्ड, एक, अ, सेंसिबल इंसान की पहचान होती है। They are aware, they are politically aware, they are socially aware, they are scientifically aware. They don't have to be masters, you don't have to be experts, but you are a person जो वर्ल्डली है, साइंटिफिक है, जिससे बात करने में दिखता है कि एक क्यूरियोसिटी है इनके अंदर और अंदर अंदर एक, एक टेंडेंसी है अपने आप को एजुकेट करने की, इन्फॉर्म करने की। बहुत ही खूबसूरत क्वालिटी मानी जाती है लोगों में ये।
राइट? कोई भी अगर आपके बगल में खड़ा है, किसी इंसान को चीज़ों का ज्ञान है अगर, तो आप थोड़ा सा इंप्रेस होते हो उस इंसान से कि हम्म, तो आपको रैंडमाइजेशन को वो देना है। अब रैंडमाइजेशन का क्या आंसर है? कुछ नहीं है। तो आपको क्या करना है भाई, किसी भी तरह की मैगजीन, किसी भी तरह का सब्सक्रिप्शन, किसी भी तरह का, अब वो न्यूयॉर्कर हो सकती है मैगजीन, तो बहुत ही महँगी हो गई। आप हिंदी में भी जा सकते हो, इंडिया की भी कोई मैगजीन हो तो आप वहाँ देखो, बट कोई भी चीज़ जिसमें आपको एक कल्मिनेशन मिलता है of a lot of things, समझ रहे हो? उसी के अंदर आपको कुछ पॉलिटिकल एडिटोरियल्स भी हैं जो आप कहते हो खूबसूरत एडिटोरियल्स। उसी के अंदर आपको सेक्शन मिलता है साइंटिफिक साइंस का सेक्शन, तो आप साइंस में सेक्शन पढ़ते हो। उसी के अंदर आपको सेक्शन मिलता है आइडियाज का, तो आप आइडियाज पढ़ते हो। उसी के अंदर एक सेक्शन है कल्चर का, आप कल्चर के बारे में थोड़ा पढ़ लेते हो। आप पूरा दिन ही बिता रहे हो। तो पहला चीज क्या थी? दो घंटा एक घंटा उस चीज में जिससे आपको प्रेम हो गया। दूसरी चीज आपने दी अपने अंदर, एक घंटा दो घंटा वहां दो। और तीसरी चीज हो गई कि आप आधा घंटा डेली देते हो रैंडम में, यानी चार आर्टिकल पढ़ते हो आप। यहां मैं याद रखना, मैं पॉलिटिक्स की बात नहीं कर रहा दोस्त। अगर आपका जो पहला प्यार था वो कविताएं हैं, पोएट्री, let's say आप लिटरेचर पढ़ रहे हो, तो आपका तीसरा रैंडमाइजेशन क्या हुआ? साइंटिफिक आर्टिकल्स। तब आप चार साइंटिफिक आर्टिकल आधे घंटे में शायद दो पढ़ पाओ, दो पढ़ लो डेली का, एक ही पढ़ लो चचा, एक आर्टिकल साइंटिफिक डेली का पढ़ लो। कोई जीन एडिटिंग के बारे में पढ़ लिया कभी, कभी अल्जाइमर के बारे में इस वक्त साइंटिफिक अमेरिकन में कल मैं देख रहा था ट्रेंडिंग पे चल रहा है, कोई साइकोलॉजी पे आ जाएगा। मैं बता रहा हूँ, कोई भी अगर आप इन मैगजीन्स में जाते हो ना तो इनमें बहुत सारी कैटेगरीज होती हैं। एक हर कैटेगरी में आपको कुछ ना कुछ मिलता रहेगा। कोई हो सकता है सोशियोलॉजी में बात करो, कोई हो सकता है बिहेवियर इकोनॉमिक्स में बात करो, कोई हो सकता है तुम्हारे साइकेट्री में बात चल रहा हो, कोई उसमें बात करो न्यूरो साइंस में क्या चल रहा है आजकल, कोई हो सकता है आपको जेनेटिक्स के बारे में बता रहा हो। तो वो आप उनमें से दो रोज पढ़ लो भाई, तुम पूरा तो कुछ नहीं पढ़ सकता, कोई दुनिया में इतनी इंफॉर्मेशन है, लेकिन दो चीजें, एक चीज अगर आप रोज पढ़ते रहते हो तो आप तीस आर्टिकल पढ़ गए जो आप दुनिया में पहले नहीं कर रहे थे। अब ये सारी चीजें क्या हैं, बाहर से देखते हैं, मैक्रो से। एफर्ट, आप एफर्ट पुट कर रहे हो, आपको अच्छा लगेगा। आप मानो या ना मानो, अगर ये कोई जो मैं बोल रहा हूं इंसान कर रहे हो अभी तक, अगर किसी ने वीडियो देखा है, देख रहे हो, तो पहले अपने आप को नमस्ते कहो, बहुत बढ़िया, कॉन्ग्रेचुलेशंस। अपने आप को चीज को आगे बढ़ाने के लिए बहुत प्रैक्टिकल चीज सुन रहे हो तुम। दुनिया में आधी दुनिया तो पता नहीं क्या फालतू का उलझलूट कंटेंट देख के खुश हो रही है। तो आप एक चीज सिंपल सी बता रहा हूं, ये चीज कोई भी एक महीना कर ले, उस वो इतना मोटिवेटेड रहेगा इंसान अपनी जिंदगी बेहतर करने के लिए, किसी भी काम को करने के लिए, क्योंकि उसने पहले पढ़ाई की आदत लगा ली, दूसरा वो डेली अपने आप को एजुकेट कर रहा है, तीसरा वो जितना ज्यादा अपने आप को एजुकेट करेगा, जितनी इन सारी प्रोडक्टिव कामों में इन्वॉल्व होगा, उसका दिमाग में खूबसूरती भरेगी। समझ रहे हो? आपको पॉजिटिविटी आएगी आपके दिमाग में, क्योंकि आपको लग रहा है मैं यार अपने लिए इस अंदर जो मेरा कोर है, जिसको आप आत्मा कह सकते हो, सेल्फ कह सकते हो, कुछ भी कह सकते हो, यार मैं इसके लिए कितना कुछ कर रहा हूं, तो उसका उत्तर क्या आएगा अंदर से? खुशी आएगी ना।
तुम, तुम्हारी साइकोलॉजिकल डिस्पोजिशन चेंज हो जाएगी। तुम्हें काम करने से डर खत्म हो जाएगा। मैं बड़े से बड़ा काम आ जाए, बड़े से बड़ा कंपटीशन हो, बड़े से बड़ा कुछ भी फोड़ना हो, तो मैं वो प्रॉब्लम खत्म हो जाएगी। तो सशक्त जिसको बनना है उसका एक प्रैक्टिकल आंसर मैंने ये दिया है, शुरू करो, ठीक है। I hope इस आंसर ने आपको मदद करी हो, आपको हेल्प करी हो। मैं ये सेम आंसर जितने भी हैं बहुत छोटे में इंस्टाग्राम पे भी डाल रहा हूँ, @gangstaphilosopher है, अंग्रेजी में डाल रहा हूँ, प्रॉब्लम नहीं है, सबटाइटल्स पढ़ेंगे, सब में सबटाइटल होता है तो आपको वो भी सीखा, तो इंस्टाग्राम पे भी जाओ, बहुत सारे उत्तर दे रहा हूँ मैं इसी तरह के। हो, आ, अगर आपको अच्छा लगा हो तो चैनल भी सब्सक्राइब कर सकते हो। ये नमस्ते।